अस्सलामू अलेकुम मैं जमीर अमद अंसारी और आप देख रहे हैं Znews4U अर्ज यह कि आपने अपने यूट्यूब चैनल Znews4U को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें और साथ ही दिये हुए बेल आइकन को भी दबा दें जिससे हमारी आने वाली सबी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें शुक्रीब जए लाइ लाल। अश्वादू लॉबूद्यू बेला इला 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 ओढूदू इस आधश्य मे थेक्त शफेडादी प्रियाίο के अ आध़ ईन्हान अधेड रसु God जाधन्हान इन्हान ये जू थैंए अजा बुम्न मुवामध आषून्वाद आयान सलाव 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 अलाओ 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 अलाओ, अलाओ आतो अलाओ अलाओ झालाओ नादोनिас टेंड़ू वन आउ पिल्लाह मन शुरूर अंफसना वमिन सैङात आमालिना दोचैनलभ लगाउस और यह ईसकत हैं नामालना वन दूल फ़न आदियों धुछ सब्याति गया हो जान्जादीना वाशहद वन ला आलाह एलाह वहिमिंद लाह वह भी लाहु करें अम्मा बाद, फइन खेर अधिस किताब लाह, वखेर अधिय हदिय मुहम्मद सल्लाह अलीह वसल्म, वशर्र अमूर मुह्दसात हा, वकुल मुह्दसत बिदा, वकुल बिदात जला, वकुल जलालत फिन्नार. वख काल भुलाह तबारको ताला फि कलामदी अलमजीद, आओज बिल्लह मिन श्शेटान वर्जीम, या युहा लदिन आमनु दुहुलु विस्सी लम काफा, वला तट्बूआ उत्ब़ूँ खुत वश्चेपान इन्नारो ला मुदस्टान अल्गुम, वश्युम्म्मुम्म वाकाल तादाला व्में यु शाकिक र्रसूल मिन बाद मा तबैन लहु अल्हु लहु गईर सबीलिल्मुमिन वल्लिही मा तवल्ला वनुसलिही जहन्नम वसाएत मसीरा रब श्राली सद्री यस्री अम्री वहलु अग्दतं मिल्लिसानी अफ्कहु कॉली रब जिदेनी इल्मा तमाम किसिम की हम्दो सना इबरियाई बड़ाई वबरतरी उस पाक रब लिज्जत के लिए लाइक वजिवा है जो खाली के काइनात है और मालिक अर्दो समा है उस पाक रब लिज्जत की जितनी ही तारीफे की जाएकं है जिसने हमें अश्रफुल मखलुकाद बना करके पैदा फरमाया मजीद इहसान वा करम यह हुआ कि हमारी रुष्द और हिदायत के लिए हमारी रहनुमाई के लिए हमारी काम्याबी और कामरानी के लिए और सीधे रास्ते दिखाने के लिए बेश्मार नबियों को पेगंबरों को रसूलों को इस दुनिया के अंदर मभूस फरमाया हजार हजास दरूद और सलाम नाजिल हो उस हस्ति अक्दस मुकदसा मुबारका पर जिनका नाम नाम गरामि हमद मुस्तिफा मुहम्मद रुसलों सल्लाह अलिह वस्तिम है मेरे मुहतराम मुजर्गों दोस्तों आजी साथियों इस से तबल आप लोगों के सामने सूरत असर के मजमून पर कुछ रोशनिया डाली गई थी और उसके तालुक से कुछ बाते अर्ज की गई थी और आपको मालूम है उस सूरत के अंदर चार चीजों को अल्लह तबारक वात अला ने बयान फरमाया जो मुफसल तरीके से आपके सामने वो सूरत रखी गई थी एमान, अमाले सौले, हक्की वस्यत, यानि हक को पहुँचाना और सब्र, एक इनसान के अंदर अगर ये कॉलिटियां पैदा हो जाएं, ये खुसूसियात आ जाएं, तो वो इनसान कामिल हो जाता है अपने एमान में, वो मुकम्मल हो जाता है अपने इसलाम में और पूरी तरह वो इसलाम के अंदर वो दाखिल हो जाता है उन में से अगर एक चीज भौट हो जाती है, तो फिर वो अपने एमान में कामिल नहीं होगा अब हम आप के सामने ये बयान करना चाहते हैं के एक मौमिन के लिए एक मुसल्मान के लिए जब वो अपने एमान के अंदर मुकम्मल हो जाता है कामिल हो जाता है, यानि मुम्मान मजबूत हो जाता है, तो उसको क्या करना पड़ता है उस वकत तक कोई भी इनसान एक कामिल मुमिन नहीं हो सकता जब तक के वो इसलाम के अंदर मुकम्मल तरीके से दाखिल ना हो जाए यानि इसलाम के अंदर ये चीज़ नहीं है कि कुछ चीज़ों पर अमल कर लिया जाए और कुछ चीज़ों को छोड़ दिया जाए अगर ऐसा है तो फिर अल्लह तबारक वा ताला की बड़ी सक्त वाइद है अगर तुम दीन के कुछ हिस्से पर अमल करोगे और कुछ हिस्सों को छोड़ दोगे यानि तुम्हारे दीन के अंदर अगर मिलावट है यानि अपनी मर्जी के मताबिक अगर कोई चीज़ आती है तो उस पर अमल कर लेते हो और अपनी मर्जी के खिलाब कोई चीज़ आती है दीन के अंदर तो उसको छोड़ देते हो अगर अईसाही मौमला तumहरे अंदर है तो फिर लघ़ तबारकवा Alla वर्माता है कि तुम को दुम को दुनिया के अंदर हम जलील कर देंगे और क्यामत के दुम स्क्त से सक्तरीन अजाब में मचचला कर देंगे इसलिए अल्ला तबारक वात अला ने क्या फर्माया या एयुह लदीन आमनु दुखलू पिस्सिल्म काफा वला तत्तवी खुद्वाति श्यतान इन्नहु लकुन अदूँ मुबीन एमान वालो इसलाम के अंदर मुकम्मल तरीके से तुम दाकिल हो श्यतान की फैरबी मत करना क्योंकि वो खुला हुआ दुश्मन है मेरे प्यारे साथियों हमारे लिए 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 अल्ला तबारक वात अला ने बहुती बड़ा हिसान और करम किया कि हमें यू नहीं छोड़ा बेयार और मददगार नहीं छोड़ा हमारे सामने लाह तबारा कुछा ताला ने एक मॉडल तैयार किया है एक नमूना बनाया है एक सिंपल दिया है कि उसे देख देख करके तुम अपनी जिन्दगी को गुजारो आम तोर पर हम जानते हैं कि नबी करीम स्लिण लाह वाले ही वासलम को नमूना बनाया गया कि नबी की जिन्दगी तुम्हारे लिए नमूना है लेकिन शिर्फ एक चीज़ को शिर्फ नबी की जिन्दगी ही को नमूना नहीं बनाया गया बलके दो चीज़ों को नमूना बनाया गया कि नभी करीम सल्ले लिए लिए की जिन्दगी को स्रिफ यानि उनके लिए सहबा के लिए नमूना बनाया गया था क्योंकि नभी और सहबा के दर्मियान कोई चीज नहीं थी नभी की जिन्दगी सहबा के लिए नमूना थी और हमारे लिए दो चीजों को नमूना बनाया गया एक नभी की जिन्दगी को और एक सहाबा की जिन्दगी को पुरान में है आप सुरात अलबकरा पढ़िये अगर तुम्हे एमान लाना हो तो उसी तरीके पर तुमको एमान लाना पड़ेगा जिस तरीके पर सहाबा किराम एमान लाए थे अगर सहाबा की जिन्दगी से तुम्हारी जिन्दगी अलग है सहाबा के एमान से तुम्हारा एमान अलग है सहाबा के तरीके से तुम्हारा तरीका अलग है तो तुम्हारा इमान कावील कबूल नहीं है तुम्हारी जिन्दगी मुकमल नहीं है तो एक तरफ नभी की जिन्दगी और दूसरी तरफ सहबा की जिन्दगी दोनों को नमुना और उनकी जिन्दगी से जो अपने आपको अलग करेगा अपना तरीक अफ्तियार करेंगा अपनी मर्मरजी चलाएगा तो उसके लिए अदयर आकाऊ है जो शक्स नभी की जिन्दगी से अपनी जिन्दगी को अलग करेगा नभी के तरीके को छोड़ कर अपना तरीका निकालेगा अपनी मर्जी के मताबिक जिन्दगी गुजारेगा इसके बावजूद क्यूद उसके सामने हिदायत आ चुकी है उसके सामने पुरान आ चुका है और उयत्तबी गईर सबीलिल मुमिनीन अनुलिही और मुमिनीन की जिन्दगी की पेरो भी वो नहीं करेगा यह नहीं इस से मुराद मुमिनीन से मुराद सहाबा है सहाबा की जिन्दगी से अपने आपको अलाग करेगा उनकी मुखालिफत करेगा नभी की जिन्दगी की मुखालिफत करेगा सहाबा की जिन्दगी की मुखालिफत करेगा हम उसे फिर जाने देंगे वो जिधर जाएगा और अखीर में हम पकड़ लेंगे और जहन्म के अंदर जुरूसा देंगे तो नबी की जिन्दगी को सहाबा की जिन्दगी को नमूना बनाया गया हमेरे प्यारे साथियों अब सहाबा की जिन्दगी कैसे हम इख्तियर करें कुछ लोग कह देते हैं वो तो सहाबा तो सहाबा थे उन्हों तो नभी को देखा था पुरान को उतरते हुए देखा था उनके पैर की जूकियों के बराबर भी हम नहीं है हम कैसे अमल कर सकते हैं उनकी जिन्दगी को हम कैसे पकड़ सकते हैं उनके तरीके पर हम कैसे अमल कर सकते हैं हमारी जिन्दगी कुछ और है उनकी जिन्दगी कुछ और थी इस तरह की जो बाते कर रहे हैं करने वाले हैं वो असल इस्लाम के चोर है वो इस्लाम पर अमल करना चाहते नहीं है वो मुकमल जिन्दगी को नभी और सहबा की जिन्दगी पर ढालना नहीं चाहते उन्हें दुनिया की आश औ इस्रत भी चाहिए नाज औ नियमत भी चाहिए दुनिया के हराम भी चाहिए दुनिया की अयाशी भी चाहिए दुनिया की तलजुजात भी चाहिए और सिर्फ नमाज पढ़के जन्नत भी चाहिए सहाबा वो भी इंसान थे हम भी इंसान उनके भी बीवी बच्चे थे हमारी भी बच्चे हैं उनकी भी मश्गुलियात थी, हमारी भी मश्गुलियात है, उनके भी तारुबा थे, उनकी भी तिजारती थी, हमारी भी तिजारते हैं, वो आसमान से नहीं डपके थे, और नहीं जमीन से उगे थे, बलके वो भी इनसान थे, और उनके जो अमल किया, वो जन्नत को हासिल करने के लिए अमल किया है तो हम भी जन्नत के तलबगार हैं हम भी जन्नत चाहते हैं हम भी कामयाभी पाना चाहते हैं तो फिर हम सहबा की जिन्दगी को नमूना क्यों ना बनाएं नभी की जिन्दगी को नमूना क्यों नहीं बनाएं मेरे प्यारे साथियों सहーバा एक्राम की जिंदेगी क्योंकि उनको मालुम था उन्हें मालुम था कि यह जिंदगी हमारी नहीं है जो मैं बात करना चाहता हूँ आप पर पास एमान है अमाले सॉले है आप दावा का तब्लीग का काम भी कर रहे है और आप सबर भी कर त रहे हैं मसाइब पर आपने मसाइब के तालुक से जो प्रिषानिया मुसीबत आती है उस के तालुक से आप хочешь सुना आपने सब कुछ किया लेकिन इन चीजों के लिए एकोलिटीज को और इन फुसुसियाँ को इन सिफात को अपने अंदर समोने के लिए आपको किन किन चीजों की कुर्बानिय देनी पड़ेंगी अमूमी तोर पर आपको अल्लह की रह में और दीन के लिए इसलाम के लिए और कामयभी पाने के लिए जन्नत को हासिल करने के लिए और जहन्नम की आग से छुटकारा पाने के लिए तीन चीजों की कुर्बानी देनी पड़ेंगी तीन चीजों की कुर्बानी पहली चीज जान दूसरी चीज माल यानि जानी और माली कुर्बानी दो चीजों हो गई और एक चीज खाहिसाते नफसानी जो हमारी खाहिश है जो हमारा दिल चाहता है इसकी भी कुर्बानी देनी पड़ेगी इसकी मिसाले मौजूद है सहाब कराम रिज़नुल्लाह ताला आले मेजमाईन ने अपने दीन और इसलाम के लिए और इमान में मुकम्मल दाखिल होने के लिए इन तीन चीज़ों की कुर्बानिया दी क्योंके लह तुमारा कुआ ताला ने बतला दिया इन्नलाह उस्तरा मिनल मौमिनीन अन्फुसहुम वामौालहुम बियनलहुमुल जन्न कि ये सौदा हो गया है ये बैख हो चुका है आपस में मुमीन के दर्मियान और अल्लाह के दर्मियान कि तुम्हारी जान तुम्हारे माल ये मेरे हैं यानि तुमने दे दिया और इसके बदले में तुम्हें जन्नत मिल गई अब हमें कोई थियार नहीं है ये जान हमारी नहीं है और ना माल हमारा है इसलिए आप अपने अपनी मर्जी से आप जान नहीं दे सकते आप खुदकशी नहीं कर सकते क्योंकि ये जान जो है अल्ला तबारक वाताला की अमानत है अल्ला जब चाहेगा आपकी जान लेगा आप अपनी मर्जी से अपनी जान को हलाकत में डाल सकते अब जो डालेगा गोया कि उसने जल्दी बाजी की अपनी जान देने में अल्ला ने एक चीज़ को मकरर कर रखा था लेकिन गजा कदर को भुला करके उसको ठुकरा करके अपने जान दे दी तो ये शरीयत के खिलाफ है ये हराम है आजान माल अल्ला तबारख वाताला का सहाब कराम रिजनुल्ला अल्म की जिन्दगी को देखिए आप आपके सामने सहाब की जिन्दगी मौझूद है कि कैसी कैसी उनकी कुर्बानिया इसलाम के अंदर पूरी जिन्दगी को टटो लिए और इसको वो कामिया भी समझते थे अल्ला की रामे जान देने को अगर कोई ऐसा हो का आ जाए को ऐसी हालत पैदा हो जाए तो अपनी जान देने में इसलाम के लिए द्रेग नहीं करना चाहिए और नहीं हिच्चाना चाहिए किम्के लथ अबारक वात आला की जान आए एक हराम एक हराम बीन मलहन है अल्ला के नभी सल्लाव आलिह सल्म के दोर में उस मौके को याद करो कि लथ नभी सल्लाव आलिह वासलम ने चंद सहाबा को अल्ला के नभी ने भेजा दावाता तबलीग के लिए उन सहबा किराम में हराम बिम्बलहान एक सहबी रसुल है वो चले जाते हैं बीरे माउना तक पोचते हैं और वहां जाके अलान करते हैं कि ए लोगो नभी की तरफ से मैं भेजा गया हूँ आओ मैं दावाता तबलीग लेकर के आया हूँ हराम बिम्बलहान एक काफिर निकलता है और तीर मारता है जब वो तीर कंपटी पे लगता है फिर उसके सर से खून निकलता है खून को लेकर के अपने चेहरे पर मलता है और कैया काता है काता है उच्ँ तो और बिल कावा रब बिल कावा की खिसम मैं कामयाब हो गया ये आकरी जुमला था एक कहते होई वह शहीद हो जाता है मेरे प्यारे साथियों अल्ला कि रहुं में जान देने के वो साधत मंदी समझते थे वो काम्याबी और कामरानी समझते थे भोके से उन लोगों ने सब को खतल कर दिया था मेरे प्यारे साथियों सहबा की जिन्दगी तुम्हारे लिए नमूनाया इसके इलावा कैसा इमान रहा होगा कैसी इस्तिकामत रही होगी और साबित कदमी को आप देखिए एक औरत बच्चे वाली औरत है अपने सामने तमाम बच्चों को जलता हुआ घुनता हुआ और उबलता हुआ तेल में घुनता हुआ वो देख रही है एक एक करके सारे बच्चों को उसी मा के सामने डाल दिया गया वो देख रही है कि बच्चे भुन रहे हैं जल रहे हैं बात किया थी कि तुम एमान को छोड़ दो नभी की तुम अल्ला की मुखालिफत करो शरीयत की मुखालिफत करो इसलाम की मुखालिफत करो वो देख रहे हैं तक आखिर में वो खुद अपने बच्चे को लेकर कि उसमें आग में या तो फिर खुलता हुआ तेल में प्रहाई में वो खुद जाती है कैसा इमान रहा होगा इमान में जरा सी भी लगजिश नहीं आई वो टस्से मसनी हुई अबी करीम सल्लालाई मिराज में पहुचते हैं हज़रत जिबरेईल अलिह सलाथ वा सलाम को से पूचते हैं कि जिबरेईल बताओ ऐसी कौन सी खुश भुआ रही है और कहां से खुश भुआ रही है जो पूरे आसमान को मौतर कर रही है जन्नत के तमाम अतराफ को मौतर कर रही है जन्नत के तमाम महलात को मौतर कर रही है कैसी कौश भुआ है जिबरेईल अलिह सलाथ सलाम कहने लगे ये खुश भुआ उस महल से आ रही है जिस महल को अल्ला तबारक वा ताला ने फिरावन की बांदी के लिए बनाया मशाता के लिए बनाया और उसकी इस्तिखामत की वज़ा से उसकी कुर्बानी की वज़ा से उसकी जान की वज़ा से अल्ला तबारक वा ताला ने नाम के तोर पर ऐसे महल बना दिया है जिस महल से इसी इसी बहतरीन खुश्बू आ रही है जो खुश्बू तमाम चीजों को तमाम आसमान को मौत्तर कर रही है ये लगत बारख वा ताला का इनाम है क्यों कि उन लोगों ने समझाता कि जान हमारी नहीं है और माल भी हमारा नहीं है मेरे प्यारे साथियों उस वक्त क्या मनजर होता होगा जब फिराओन ने हुकम दे दी अपनी बीबी के तालुक से कि मेरी बीबी को ले जाओ मुझे नहीं मानती है वो अल्लह की बादत करती है वहाँ पर ले जाओ सहरा में और कई आदमी मिल करके चटान को उठा लो चटान को उठा लो नीचे लेटा दो और उसके सीने के उपर चटान को पकड़ करके रखो इससे पहले कह देना कि अगर फिराओन को रब मानती है तो आजाद कर दूँगा अगर तु अल्ला को नहीं छोड़ती है दीन को नहीं छोड़ती है तो ये चटान है तुमारे सीने के उपर हम गिरा देंगे नीचे चटान के नीचे उपर सब पकड़े हुए है चटान नीचे लेटी हुई है कहा जा रहा है तुम दीन को छोड़ दो इसलाम को छोड़ तो हम आजाद कर देंगे कैसी इस्ते कामत रही होगी उन्होंने उनको पता था कि लिए मेरी जान है और अल्ला के दीन के लिए जान को पुरुआं कर दूंगी उन्होंने का नए नए इसा नए वसकर हमें मर जाओंगी लेकिन दीन को नहीं छोड़ सकती उहां दूआ करती है रब इबनी लिए इनका बैतन फिल जन्नते या लाह अलामीन तेरे दीन के लिए मैं यहां पर लेटी हुई हूँ और जानता उपर लगी हुई है या लाह आसमान के उपर मेरे लिए एक घर बना दे अपने पास घर तयार कर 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 दे और हुगम दे दे उसके लिए महल तयार कर दो महल तयार भी हो गया जन्नत तयार भी हो गई और उसके उसके आँखों के सामने से पर्दा हटा दिया गया और दिखला दिया गया ए देखो मरने के बाद ये तुम्हारा ठिकाना है तुम्हारा घर है जब तुम्हारी रूप परवास करेगी बराहरा जन्नत के अंदर दाकिल हो जाएगी मेरे प्यारे साथियों मौस्ते पहले जन्न गिराने से पहले उसकी पुर्दा जिसम के उबर चट्टान फेका गया पत्तर फेका गया जो उसको तकलीफी नहीं हुई ये पुर्बानिया उल्लोगों ने दी दिन के लिए इसलाम के लिए अल्लह के लिए मदिने में इलान होता है ए लोगो चलो मैदान जिहाद में जाना है उस मौके पर एक अवरत घर के अंदर बेची हुई है कान में आवाज आती है उसका शवर पहली ही शहीद हो चुका होता है घर में कोई नहीं ना भाई है ना शवर है ना बाप है और ना कोई बड़ा बेटा है उसके गोद में एक छोटा सा दूद पीता हुआ बच्चा उसे चूम रही है उसका गोशा ले रही है और सोच रही है कि ताश के मेरे पास कोई बेटा होता कोई भाई होता मैं मैदान जिहाद में भेज देती मैदान जिहाद में भेज देती समझा रहे हैं वो बेचैन हो रही है अपने दूध पीते हुए बच्चे बम उठाती है और नबी करीम सल्हालापों के पास पहुचती है अलप के नभी वे समया करें से जा करते है कि ल्लप के नभी मेरे घर में कोई मर्द नहीं है मेरा शहवर शहित हो चुका है मेरा भाई भी नएं मेरा बाफ भी नएं ये दूदि पीता मेरा बच्चा इसे कभूल फर्मा ले अल्थी को लá जब लोग जिहाद में जाते है जंग होती है तो बहुत सारी चीज़ों की जुरॉरत पढ़ती है तीर की जरूरत पड़ती है धाल की जरूरत पड़ती है गोड़े की जरूरत पड़ती है नेजे की जरूरत पड़ती है तल्वार की जरूरत पड़ती है अल्ला के नभी आपके सहबा में से ऐसा आदमी भी होगा जिसके पास धाल नहीं होगा कि अल्ला के नभी मेरे बच्चे को कबूल फर्मा ले उसे दे देना और जब काफिर तीर चलाए और कलवार का जर्ब लगाए कलवार मारे तो मेरे बच्चे को वो ढ़ाल के तोर पर इस्तिमाल करे सारी जर्बें और सारी चोटे मेरे बच्चों पर पड़े ठाल के तोर पर वो इस्तेमाल करेंगे मेरे बच्चे को ठाल के लिए वो काम में आएगा मेरे प्यारे साथियों यह औरते भी पीछे नहीं थी दीन के तालुक से इसलाम के तालुक से यह जजबा कहां से पैदा हुआ यह जजबा नभी ने सिखाया था यह जजबा पुरान ने सिखाया था यह जजबा दीन ने सिखाया था मेरे प्यारे साथियों यह दीन के अल्ला की राह में दीन की राह में यह उनकी पुर्वाणिया थी जो सहभा एकराम ने दी थी और सहाबियात ने दी थी तो पहली चीज जान की कुरवाई और दूसरी चीज क्या है माल की कुरवाणी माल भी अल्ला की रामे देना पड़ेगा क्योंकि माल के बगार स्रीफ जानी कुरवाणी से दीन की नशरो इशाथ नहीं हो सकती है दीन तरकी नहीं कर सकता है इसलाम नहीं फैल सकता है आप इसके बिज़र नहीं काम कर सकते हैं अल्ला के नभी सल्ला लगे पास कुछ नहीं था लेकिन अल्ला के नभी के पीछे से इतनी सपोर्ट थी इतनी सपोर्ट थी कि हजुरत अवकर सिद्धीग माल ले करके कड़े हुए हैं हजुरत अमर खारुद रसी अल्लावत तबलिग करते रहें हम आपके पीछे हैं अगर माल की जरुरत बड़ी तो हम देने में द्रेट नहीं करेंगे देर नहीं करेंगे आपके पीछे और दीन इसलाम के लिए माल को लुटाने के लिए हम तैयार है मेरे प्यारे साथियों अल्लाह के नभी सल्ले लाह आले ही वासलम के ऐसे इर्शदात मौजूद है कि अल्लाह की रामे माल दिये बेगार एक इसान एक मौमिन एक मुसल्मान कामयब होई नहीं सकता कुरान करीम की आयत तो अलग है कि लंतना लुबिर्रा लंतना लुबिर्रा हता तुन्विकू मातो हिबून दुनिया के अंदर सबसे महभूब तरीन क्या चीज़ है इस जमाने में मैं समझता हूँ सबसे महभूब तरीन चीज़ इनसान का माल है इनसान के लिए पैसे है इनसान के लिए दौलत है अगर माल है दौलत है तो इनसान बड़े सुकून के साथ रहता है अगर नहीं है कई तारो बार ठप हो जाता है बैठ जाता है तो बेचेन हो जाता पैसे नहीं है बेचेनी आ जाती है सबसे महबूब तरीन चीज तो क्या है वो माल है अर अल्लह तो आरा को आता है कि इस वाकत तुम नेकी पा नहीं सकते काम्या भी पा नहीं सकते अल्लह कि या महबूब नहीं हो सकते हो जब तक के तुम्हारे नजदी जो सबसे महबूब तरीन चीज़ है यानि माल उसको खरच करोगे तब अल्ला की खुशनोदी अल्ला की कुर्बत खासिर हो सकती है इसलिए उन्होंने किया और हड़त आईशा रजी अल्ला हो और एक बात और कहिए देना चाहता हूँ कि नमाज के जर्ये से, रोजू के जर्ये से, बन्देगी और इबादात के जर्ये से यहां तक कि अगर उसके पस माल है लेकिन उमाल खरच नहीं कर रहा है नमाज, रोजा, हाज, जब जबात अगर इन चीदों पर अमल को करता है तो अलभ के नवी सनल लना सिल्म पर माते हैं यह चीज उनको उनके लिए काफी नहीं है, जहन्म से बचाने के लिए हदरत जायशा रz. अनहां से अलभ के नवी सनल लना सिल्म कहते हैं क्यों ना हो तभी तुम जन्नत के अंदर दाखिल होगी और जहन्नम से च्छुटकरा मिलेगा और एक अधिस के अंदर आता है अल्ला की रा में देने का इतना बड़ा मरतबा आए कि अल्ला के नबी सल्ला लाध अलिह उसल्म करमाते हैं के लोगो एक मुठी के जरीए से दिन के मामले में एक मुठी के जरीए से एक फजूर के जरीए से तीन लोगों को जन्नत के अंदर दाखिल करता है तीन लोगों को एक मुठी के जरीए से तीन लोगों को जन्नत के अंदर दाखिल करता है तीन लोग कौन को हैं एक वादमी शोहर घर का जो एक मुठी आठा ला करके अपनी बीबी को देता है उसने आठा खरीदा एक मुठी आठा को खरीदा और अपनी बीबी को दे दिया बी बीबी रोटी बनाईी और बो रोटी फिर किसकी था मुंत किल हुई गर जो खाधिम है नौकर आए वो खाधिम ले जा करके किसी गरीब को दे दिया किसी मिस्कीन को दे दिया ये तीन शक्स हो गए लाता लाने वाला शोवर रोटी बनाने वाली बीबी अब उस रोटी को ले जा करके किसी मिस्कीन को दे दे देना किसी फकीर को दे दे देना किसी मोताज को दे दे देना ये तीन लोग हैं, अस एक मुठी के सदके के जरीए से तीन लोगों को जन्नत के अंदर दाकिल फर्मा दिया, तीन लोगों को लोगों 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 की राह में माल को खर्श करना और इसे ही दिन के लिए इसलाम के लिए और फिर आपकी नमायद एक बर in आज़ है एक मौध पर इस छीजी की नमाद noted पढ़ाई इस चीजी की नमाद Gamal इस चीजी की नमाद पढ़ाने के बाद अर्ला के नभी आवरत, आवरतों के पास चले गए, आवरतों की जमात में चले गए, और वहां जाकर के ल्ला के नभी एलान करने लगे, या मौशर النिसा अतसदिकना वाहर सिर ना बिल इस्तिवार, ए ओरतों की जमात, तुम आल्ला की राम अपना माल खरिच करो, सदका करो, ज्यादा से ज्यादा इस्तिवार करो मुझे दिखाया गिया है, जहन्न, के अंदर सबसे ज्यादा ओरते जल रही हैं, ए ओरतों की जमात मेरे प्यारे साथियों, इतना सुना ही था, उनके दिल सहम गए, वो बेचन हो गई, जब सहाबा और सहाबियात, अल्ला की नभी की वसियत या नसियत सुनती थी, उनके दिल दहल जाते थे, वो बेचन हो जाते थे, मेरे प्यारे साथियों, आज हमारा दिल, हमारे दिलों पे मुझे असर नहीं होता है जितनी ज्यादा हम तक्रीरे सुनते है जितनी ज्यादा हम बयानात सुनते है उतना ही ज्यादा हमारा दिल सक्थ होजता चला जाता है उतना ही ज्यादा पत्थर बनता चला जाता है हमारे दिलों पर कोई असर नहीं होता है اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا या व्रतों की जमात तुम सद्का क्या करो जहन्म की आग से बचने के लिए वा व्रते सहम गई उनके दिल दहल गए व्रते क्या करने लगी अपने हाथों के कड़े उतारने लगी गले के हाथ उतार उतार करके देने लगी फैरके पाजव और कान के बालिया और उन्लियों के छले उतारने लगी और अपने जिवारात को اللہ के नबी صلی اللہ علیہ وسلم के सामने पेश करने लगी अल्लह के नबी ने देखा कि सारे जिवारात या व्रते निकाल रही हैं अल्लह कि राम में जिवरात का एक धेर हो गया मेरे प्यारे साथियों उनके अंदर इवान था इमानी जज़बा अल्ला की रह में देने का ज़बा किस तरीके से अल्ला की रह में खर्च किया जाता है ये माली कुर्बानिया मेरे प्यारे साथियों यहां से एक बात साबित होती है जो लोग कहते हैं कि चंदा करना दुरूस नहीं है जाइस नहीं है जो मस्जितों के लिए मदर्सों के लिए लोग आते हैं उलामा आते हैं ये सही नहीं अल्ला के नभी के समान में चंदा नहीं होता था ये फिर क्या है और बाद मोके पर तो बाद जंगों के म हाँ ये बास भरूर है कि वो छोड़ चल कर ने पास यह मेरे प्यारे साथी की हुआ है पास हमारी आप तो मस्जीदों के लिए मदशों के लिए उलमा ए आइमा चुछ्टो डें ग helt कि उनकी जिंदगी ऐसी पत्तर बन कैểई है ऐसे परेशान ह्वाज वह चुके हैं वह कि उसकता कि अपने के लीए बाख करें लेकिन चंदा जाइज है त्रीक ऐसे कियाजा सकता है अव्रत अवरते अल्ला की नभी नहीं अलमांगे पहली अपिर सुन्ही हो गया अव्रतू की जमात और ऐसा मूक आजाए तो जान को पुर्बान कर देना और ऐसा मूक आजाए दिन में लगाना है दिन में लगाना है अब दिन की भलाई और दिन की तरक्की होनी है तो फिर अपने माल को लह की राह में कुर्बान करें फजुलियत में ना लगाएं और एश परस्ती में ना लगाएं और शेतानी पहरोगी में ना लगाएं भलकर राहमान की पहरोगी में लगये इसाथ jemand दो चीजए हो गई तीसी चीजँ खायशा थे नफसानी इंसान का दिल बहुत कुछ चाहता है और ये इन्सानी फित्रत है और नफ्स की भी फित्रत है कि नफ्स जो है बुराई की तरफ भुरता है लोगों नेकी की तरफ लेनी जाता है बुराई की तरफ खला फला चीज़े करने के लिए कहता है तो उस नफ्स को मारना है और उसके रुख को दीन की तरफ मौड़ देना है नफसानी खाहिशात जो हमारा दिन चाह रहा है उसकी बात नहीं माननी है बात वही माननी है जो दीन के मताबिक हो देखिए सावा क्राव एक सहाबी रसूल है साद अस्वड अस्वड के अंदर नकल किया है एक सहाबी रसूल है साद अस्वड अस्वड ये साद गाहूं था अस्वड जो है ये लगब है ये बहुती काले थे इतने काले इतने काले कि कोईलावी थोड़ा साफ होता है उससे भी ज्यादा कहीं काला श् Entertainment नहीं हुए अँछावा तो मुमी नहीं हो इन मेन except आते हैं और आगर में कैन के लिए में बहुत ज्यादा काला हूँ च्वाहम यद आगर इमाल लाओ उ तो जन्नत की राव में ये ये मेरा काला पनो रुका वट तो नहीं ड़ाएगा यानि अल्लै तबारक वाता आ जाते हैं और आ करके कहने लगते हैं ये अल्ला के नभी मैं एक जवानाद भी हूँ और मैं बजसूरत भी हूँ लेकिन मुझे शादी की जरुरत है मैं बहुत काला हूँ शादी की जरुरत है शादी करूँगा लेकिन मेरा पेगाम कोई कभूल नहीं करता है ये सारे सहबा पेगाम भेजा, सबने ठुपरा दिया, सबने मा कर दिया, किसी ने कबूल नहीं किया, मैं क्या करूँ? अल्ला के नभी नियुक्ति ने फरमाया, ये साद अस्वद, हाँ तुम्हारा हल जरूर निकलेगा, अगर इसलाम के अंदर तुम्हारा हल नहीं निकल पाया, तो फिर कौन से मझहँ में जाओगे, कौन सा इसला धरम और मझहँ है, जिसमें तुम्हारा हल निकलेगा, अगर यहाँ पर तरह तिरे मसंब्सूश का तरह नहीं निकलेगा, छीड़ है, मैं हुकम देता हूँ, जाओ, एक आदमी है एक सहाबी रसूल है अमर बिन वहाब उनके पास चले जाओ अब कहदेना कि नभी ने भेजा है अपने लड़की की शादी कर दो वो साथ जाता है दरवाजे कट-कटा आता है वो आदमी बाहर निकलता है साथ अमर बिन वहाब क्या वात है अल्ला के नभी ने भेजा शादी करो अपने लड़की की मेरे साथ उपा से नीचे तक देखा नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता मेरी बेटी तो बहुत हसीन तुरसूरत है नहीं तुम जाओ और मैं यह भी बता दू जो जुलेवीब का जो आपिया है वो दूसरा है यह साथ का वो के दूसरा है तुम जाओ वो निकल गए माईसों करके जाने लगे उनकी लड़की आती है और बजाते फुद साथ को पुकारती है यह साथ वापस आ जाओ वापस आ जाओ लेकिन वो दूर निकल चुके थे बात सुनाई नहीं दी, आवाज सुनाई नहीं दी, उच चले गए नभी के पास, अपने बाद को कहने लगी, ये मेरे अपू जान, आप इस रिष्टों को कबूल कर ले, और ना ऐसा ना हो कि लख तबारा को आताला कुरान के आधना जिल फर्मा दे, और मुनाफिक का हुकम आप पर लग जाए, आप नाफिक हो जाओगे, तो तडब गए, उच चले गए, कहां चले गए, अल्ला के नभी के पास जाकर के माजिरत कर दी, और कहें माफिमागने लगे, अल्ला के नभी आन जाने में, मैं इन्हें ठुपरा दिया रिष्टा, ये ल्ला के नभी मैं आय हो गया अब लाह के नभी शल्लाः टूम ने फर्माया ये साथ तुम्हारी आज पहली रात है शब जुभाफ है अपने बीबी से मिलोगी अपने बीबी सो मिलोगे तो तुम एक काम करो अपने बीबी के लिए तुफ़ा तहाई बाजार से खरीद करके लिगाओ सारी जिंदगी की अरजुए हैं उमंगे हैं तुम नजवान हो तुम अपनी बीबी से खुशूरत बीबी से मिलोगे चाओ बाजार जाओ तुफ़ा तायफ खरीद करके लाओ साथ चले जाते हैं बाजार की तरफ अपनी बीबी के लिए तुफ़ा तायफ कप्ड़ वगए खरीदने के लिए पहली रात शब जुफ़ाप मनाएगा मेरे प्यारे साथियों वही पर किसी ने आवाज लगा दी या खैल ला इर्गवी वाबुशिरी बिल जन्ना ए लोगो या लाके बंदो अपने घोड़े पर सवार हो जाओ और जन्नत की बशारत लो चलो मैदान जिहाद में यहाँ पर सामान खरीदा जा रहा है बीबी के लिए पहली राते मुलाकात होगी बहुत सारी नफसानी खाहिशात हैं उमंगे हैं अरजुएं हैं तमन्नाए हैं सामान खरीद रहे हैं जब तान में आवाज आ गई कि चलो अल्ला की राह में मेरे प्यारे साथियों अब बीबी ओं आप वो अपनी बीबी का सामान उन्होंने छोड़ दिया बीबी का सामान खरीद रहा ही छोड़ दिया तोफ़ा तायब के जगा पर तल्वार खरीद रहे हैं धाल खरीद रहे हैं तोफ़ा तायब के जगा पर वो नेज़ा खरीद रहे हैं तो पदाईत के जगाँ पर वो सावान के असलास खरीद रहे हैं अमामा खरीद रहे हैं, मेरे प्यारे सातियों उल्हों ने तरक कर लिया अपने बीबी से मुलाकात करना अमामा बांपके सहाबा कокиरम की मजमेद मेुदाकिन हो जाते हैं क्योंकि इससे पहले कभी अमामा उन्होंने बांदा ही नहीं सहाबा करम पहचानी नहीं पाई उसको के ये साधलस्वद है चले जाते हैं मैदान जिहाद में जंग करने लगते हैं घोड़े पर स्वार हो करके उस मौके पर घोड़ा बिदगा और घोड़े की पीट के उपर से वो नीचे गिर पड़ा जैसे ही नीचे गिर पड़ा वो पैयादा खड़ा हो जाता है उसके बाद लगान जाते हैं उसके बाद लगान लेकिन जंग में इसकदर वो मस्ते मगन थे कि अल्लह की नभी की आवाज सुनाई नहीं दी वो जंग करते रहे यहां तक के वो शहीद हो गए शहीद होने के बाद जंग खतम होती है अल्ला के नभी स्लिए लाहु आले ही वासलम के सामने उनकी लाश आ जाती है अल्ला के नभी बैठ जाते हैं उनके सर पो अपने बोद में रखते हैं और अल्ला तबारक वाताला से फर्माते हैं कि ये अल्ला तेरे दीन के लिए साथ ने अपनी बीबी से मुलाकात करना छोड़ दिया और तेरे दीन के लिए अपनी जान को कुर्बान कर दिया यहां तरके अपनी बीबी से भी मुलाकात नहीं ये लोगो जब कोई इनसान मर जाता है तो उसके सामान का हगदार उसका वारिस बन जाता है किसी बेटा को मिल जाता है माबाप को मिल जाता है सामान लेकिन साथ का जो सामान है किसी को नहीं मिलेगा बलके इसकी बीबी को दे दो क्योंकि वो बेवा हो चिती है ये उसकी हगदार है और वहां पर जा करके साथ असुत रजी अल्लाहुत नहों की खुशकबरी सुना दो इनकी साथ को खुशकबरी दे दो इनकी बीबी को खुशकबरी दे दो इनके ससूर को खुशकबरी दे दो कि घुमेरने की कोई बात नहीं है गम मत करना रंजीदा मत होना साथ रजिय लौब तयाला नहों ने दीन के लिए इसा कर्नमान जाम दिया फोर साथ रजिय लौब तयाला हो का पहला कतरा जन् chromत के अंदर बड़ी भड़ी आंको वाली और खुबसूरत हूर से अल्ला ने इनका निकाह कर दिया, शादी कर दिया, इस दुनिया की जो तुम्हाई उनकी बीवी थी, उस बीवी से कहीं, जियाद अल्ला तबारा को आता ने खसीन वा जमील बीवी अता फरमा दी, साथ रजी आल्ला ने जन्नत में पहुंच गए, अपनी हूरों के साथ वो शुब जफाब मना रहें, यह बीवी दुनिया के अंदर ने तो रह गए, लेकिन साथ रसी आल्ला ने कर दिया, हूरों से यहां तो शुब जफाब नहीं हुई, लेकिन लेख तबारा को आता ने यहां, वो मना रहें, अब शादी हो चुकी है, इ साथ रसी लला अनहों के लिए अल्गे नभी ने खुश्कुष्कबरी अता फर्माईी, यह लोगों, ल्लह की रह में जान, और ल्लह की रह में नफसानी खायशात को पुर्वान करनी ता, यह सिला है, यह अंजाम है, ल्लह तवारा को आताला की तरफ से इनाम है, ल्लह जिन्दगी की हसरत है और और तमनाए और अरजू को रहे ने छोड़ करके DIY के दिन के लिए उसकी रा के लिए अपनी जान को और अपनी नफसानी खाइशात को तुबां कर दिया तो एक इंसान के मुकमल होने के लिए अब कामिल मुमिल बनने के लिए कामिल मुसल्मान बनने के लिए अलाला के हतामात पर जिंदे गुजाने के लिए तीन चीजों की पुर्बानी देनी पड़ती है जान, माल और नफसानी खाहशात इसके बगैर चारा नहीं है इसके बगैर अल्लह तबारक वा टालह की सही मालों में इत्यवाइर नहीं हो सकती है अल्लह तबारक वा टालह से दुआ है कि लाह अल्यालमीन हमें कहने सुन्ने से ज्यादा मर गरने की तुफेग अता अिपर्मा या अल्हालामीन गुरान और सुन्नत के मतभी जिन्दी गुजरने की तुफिक अता फर्मा या अल्हालामीन जब तक हम इस दुनिया के अंदर रख इमान इसलाम के साथ जो हमारा हाद में हो तो इमान के साथ हो याहला बन जोग परिशान हाल हैं लग परिशान हे को दूर पामा वाद इन आ लाहल है विछ इन लेता चैनी अोगल में अंपन। एक चीज आवर बतलादू आप लोगो के एक मसला कारोबार के तालुक से जैसे दो आदमी होते हैं एक कारोबार है एक तिजारत है दो आदमी होते हैं या तीन आदमी होते हैं यहाँ जब एक आदमी ने पैसे लगाया और यह मौईदा हुआ कि तुम पैसे लगाओ मैं मिहनत करूँगा या तो फिर तीन आदमी हैं दो आदमी उनों पैसल लगाई उस कारोबर में और एक आदमी को रखा तो महिनत करोगे और जो नफा होगा नफा पे सब शरीक हो जाएंगे दो आदमी है नफा होगा कारोबर से दोनों शरीक ठीक है एक कामाल और एक की महिनत उसके वज़ा कारोबर बैड़ जाता है का माल लगता है और दूसरा रात में महिनत करता है जब फाइदा होता है तो दोनों शरीक होंगे बराबर उसू लेंगे और अगर तिजारत में भाटा हो गया नुकसान हो गया तो जिसने माल लगाया नुकसान वही उठाएगा और जो महिनत करता है वो नहीं उठाएगा बलक पुरा नुकसान उखाएगा जो मिनत करता है वो नुकसान नहीं उखाएगा ऑब अ का सल्यता बुराहीम वाला इभराहीम बुर्तो अधाएगा लिया वाला इवसे डिया गोड़ाएगा जो मिनत करता है वाला कि अवड़ा हिएगा टाला की वाला मुट और दो अद्वार अचांद को अद्वार अशाद न हुआत जाद को ऑटार और आडने महाले रुज आडने जाडने जिडाओ खरो आडने में उद्वार आडने। सब्सक्राइब कर लें, मिलके खड़े हो जाएं, कंदे से कंदा, कदम से कदम मिला लें Allah Allah बिस्मिल्लाइ अल्हम्दु लिल्लाहि रबिल आलमीन अर्रह्मानि अर्रहीम मालिक यूम इद्दीन इयाका नाबुद वैयाका नस्ताइन इह्दिन अस्रात अल्मुस्तकीम सिरात अल्दीन अन्वंत अल्यहिम गयरिल्मदूब अल्यहिम वलाज्दालीन आमीन बिस्मिल्लाइ रह्मानि अल्युम सब्षिस्म रबिकल आला अल्दी कुलक फसवा वल्दी कद्दर वहदा वल्दी अखरज अल्मरा वज्दाल अख्याव बसाए नह्वा सनक्रिवक फला तन्सा इला मा शाओ आला इन्नहु यालमु जहर वमा यक्फा वन्यस्रु का लिल्युसुरा फदक्र इन्न फाति जिक्रा सयद्दक्र मैं यक्षा वयत जन्नब हाल अश्का अल्दी यस्लन नराल कुबरा सुम्ला यमुत फीहा वजा इहिया वददफल कम तजक्र अस्म रब्यी वसल्ला बल तुसिरुन अ छयत अदुन बन्या वो आकिरतु खायु औकाः इन्न घा ओाल फिस्सुछ अुला सुछ फिवराहीम वमूसा Allahu akbar Assalamualaikum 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 Amin Assalamualaikum Assalamualaikum Allahu akbar Assalamualaikum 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 Allahumma sallallahu alaikum warahmatullahi wabarakatuh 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 Allahumma sallallahu alaikum warahmatullahi wabarakatuh